नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। bihar की चार लोकसभा सीटों पर आज भीषण गर्मी के बीच मतदाताओं का उत्साह भी काफी चरम पर है। एक ओर तेज धूप है तो दूसरी ओर मतदाता तेज धूप के बाद भी भीषण गर्मी में निकलकर मतदान के लिए जोर शोर से बाहर आ रहे हैं। और दोपहर एक बजते बजते मतदाताओं की स्थिति है कि कई जो संसदीय सीट है वहां पर मतदान का एक तरीके से नया रिकॉर्ड बना है। दरअसल हम दोपहर एक बजे तक के आपको आंकड़े बताएं कि bihar की चार सीटें Gaya, Nawada, Aurangabad, Jamui, इन सीटों पर अभी तक जो मतदान की स्थिति है अगर उस पर हम नज़र डालें तो सुबह तमाम संसदीय सीटों पर मतदान काफ़ी धीमी गति से शुरू हुआ था, लेकिन दिन चढ़ने के साथ ही इन तमाम सीटों पर मतदान की स्थिति में काफ़ी सुधार आया है और बड़ी तेजी से मतदाता घरों से बाहर निकल करके चिलचिलाती धूप में वोट डाल रहे हैं। दरअसल हम सबसे पहले अगर बात करें Nawada की, तो Nawada संसदीय सीट पर दोपहर एक बजे तक सत्ताईस दशमलव दो तीन फीसदी मतदान हो चुका है। वहीं Aurangabad सीट पर तैंतीस दशमलव नौ नौ फीसदी मतदाताओं ने दोपहर एक बजे तक वोट डाले हैं, जबकि jamui सीट पर सर्वाधिक चौंतीस दशमलव दो पाँच फीसदी मतदाताओं ने दोपहर एक बजे तक वोट डाला है। वहीं Gaya संसदीय सीट में क्षेत्र में तीस दशमलव चार शून्य फीसदी मतदाताओं ने दोपहर एक बजे तक वोट डाला है। ऐसे में जहां jamui में सबसे ज़्यादा चौंतीस फीसदी मतदाताओं ने वोट डाले हैं, वहीं जम Aurangabad में तैंतीस फीसदी से ज़्यादा मतदाताओं ने वोट डाले हैं, जबकि Gaya में तीस फीसदी से ज़्यादा मतदाता और सबसे कम Nawada संसदीय सीट पर सत्ताईस दशमलव दो तीन फीसदी मतदाताओं ने दोपहर एक बजे तक वोट डाला है। चुनाव आयोग की ओर से जो प्रति दो घंटे के बाद मतदान का जो आंकड़ा जारी किया जाता है, अगर हम उन आंकड़ों पर गौर करें तो सुबह नौ बजे के जो आंकड़े जारी किए गए थे उस दौरान सबसे ज़्यादा वोटिंग Gaya सीट पर हुई थी, जहां नौ दशमलव तीन शून्य फीसदी मतदान हुआ था, जबकि उसके बाद jamui में नौ दशमलव एक दो फीसदी, Aurangabad में करीब छः फीसदी और Nawada में भी छः दशमलव एक पाँच फीसदी मतदान हुआ था। लेकिन दोपहर ग्यारह बजते बजते मतदान की स्थिति में तेजी आई और बड़ी संख्या में लोग घरों से बाहर निकल करके मतदान करने आए, जिसके बाद jamui में सबसे ज़्यादा उन्नीस फीसदी वोटिंग हुई। उसके बाद Nawada में सत्रह दशमलव छः पाँच फीसदी, Aurangabad में पंद्रह दशमलव जीरो चार फीसदी और Gaya में चौदह दशमलव पाँच शून्य फीसदी मतदाताओं ने वोट डाले। लेकिन दोपहर एक बजे तक में स्थिति और ज़्यादा बदली है और अब जबकि एक तरीके से देखें तो दोपहर के समय काफ़ी तेज़ गर्मी भी पड़ रही है, धूप भी है, बावजूद इसके मतदाताओं का जो उत्साह है वह दोपहर के समय ज़्यादा और तेज़ी से दिखा है और चिलचिलाती धूप में बड़ी संख्या में मतदाता अपने घरों से बाहर आए हैं और घरों से बाहर आकर वो वोट डाल रहे हैं। इसमें अगर हम jamui सीट की बात करें तो jamui सीट पर शुरू से ही जो मतदान में तेजी का की स्थिति है वह दोपहर बाद तक भी बनी हुई है और चौंतीस दशमलव दो पाँच फीसदी मतदाता अब तक वोट डाल चुके हैं। दोपहर एक बजे तक Aurangabad सीट पर तैंतीस दशमलव नौ नौ फीसदी मतदाता वोट डाल चुके हैं, जबकि Gaya सीट पर तीस दशमलव चार शून्य फीसदी मतदाता वोट डाल चुके हैं और Nawada में सत्ताईस दशमलव दो तीन फीसदी मतदाताओं ने वोट डाला है। ऐसे में आपको बता दें कि जो bihar में Gaya की सीट है, Gaya की सीट पर इस बार मुकाबले में जो मुख्य मुकाबला माना जा रहा है वह nda प्रत्याशी जीतन राम मांझी और उनके मुकाबले में यहाँ पर कुमार सर्वजीत हैं जो कि राष्ट्रीय जनता दल के प्रत्याशी हैं। इन दोनों के बीच मुकाबला है। इसी तरीके से अगर हम बात करें jamui सीट पर तो यहाँ भी आमने सामने के मुकाबले में nda प्रत्याशी अरुण भारती हैं जो कि लोजपा रामविलास के टिकट पर मैदान में उतरे हैं, जबकि उनका मुकाबला यहाँ पर मुख्य रूप से अर्चना रविदास राजद प्रत्याशी के तौर पे हैं, उनसे होने जा रहा है। Aurangabad सीट पर भारतीय जनता पार्टी के सुशील कुमार एक बार फिर से सांसद बनने को लेकर के भाजपा का कमल खिलाने के लिए वहां मैदान में उतरे हैं, तो उनका मुकाबला यहां पर अभय कुशवाहा से है। और Nawada की सीट पर भारतीय जनता पार्टी ने इस बार विवेक ठाकुर को उम्मीदवार बनाया है, तो लगातार चौथी बार Nawada में कमल खिले इसके लिए विवेक ठाकुर जहां उम्मीदवार भाजपा के हैं, तो वहीं उनके मुकाबले में यहां राष्ट्रीय जनता दल ने श्रवण कुशवाहा को उम्मीदवार बनाया है। मुख्य रूप से तो यहाँ इन्हीं के बीच मुकाबला माना जा रहा है, लेकिन Nawada की स्थिति यह भी है कि वहां दो निर्दलीय प्रत्याशियों को लेकर के भी पिछले कुछ दिनों से लगातार कई किस्म की चर्चाएं थी, जिसमें गुंजन सिंह और विनोद यादव, इन दोनों ने भी Nawada में काफी दमखम के साथ चुनाव प्रचार किया था। और इन तमाम सीटों पर जो अलग अलग बड़े बड़े नेता आए, चाहे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हों या फिर bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हों, नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव हों या अन्य नेता हों, इन सब ने पिछले कुछ करीब करीब एक पखवाड़े में लगातार काफी पसीना बहाया चुनाव प्रचार में। और उसके बाद अब मतदाता आज भीषण गर्मी के बीच मतदान के लिए घरों से बाहर आए हैं। और जैसा मैंने आपको बताया कि दोपहर एक बजते बजते करीब करीब सारी सीटों पर जो मतदान का प्रतिशत है वह तीस फीसदी को पार कर चुका है। हालांकि Nawada में स्थिति है कि वहां केवल सत्ताईस दशमलव दो तीन फीसदी मतदाता ही वोट डाले हैं। तो आगे और मतदान को लेकर के पूरी फाइनल रिपोर्ट्स क्या आते हैं, कितने मतदाता इस बार के चुनाव में अपना मतदान का प्रयोग करते हैं, हम आपको तमाम अपडेट्स बताएंगे। बने रहे News4Nation के साथ।